दोस्तो डोग लवार्स के लिए कल का संडे इतना स्पेशल था कि मैं बता नहीं सकता क्योंकि कल के दिन मैंने बहुत सारी वीडियो डाली थी और सभी कमपराइस में और इंटर्सिंग बात तो ये थी कि सभी वीडियो में एक से ज़्यादा डोग स्पीट आप लोगो देखने को मिली वैसे कल की संडे की बज़ाए आज का दिन भी आप लोग ले उतना स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो भी आप लोग ले उतनी स्पेशल होने वाले हैं जितने ही कल की वीडियो थी और गैस कल की वीडियो में जो बैस चीज थी वही चीज आज भी कंडिनी होने वाले है जो है एक वीडियो में एक से ज़्यादा डोग बीड जै गाइस इस वीडियो में भी आप लोग को च्यार डोग स्पीड देखने को मिलेंगी और सभी के क्वालिटी बहुत ही अच्छे है और प्राइस बिल्कुल गम वैसे भाई स्टार्टिंग प्राइस पता है कैं जस्ट फॉर थाज़न फाइफ एंडर डोपीस यानि साड़े चार अजार पे जै गाइस इन पपीस को आप लोग सिर्फ साड़े चार अजार से पर्चेस करना स्टार्ट कर सकते हो तो गईस पहले बात करते हैं इंडियन स्पीट्स के बारे में जिनने हम लोग पॉमरेनियन के नाम से भी जानते हैं तो गईस पपीस काफ़े एक्टिव हैं काफ़े गोलू मोलू से हैं और गईस बले ये डोग पीट स्मोल साइज के हो लेकिन चोड़े पैगिट में बड़ा दमाका क्योंकि ये बहुत अच्छे वोश डोग होते हैं अगर आप लोग के बाहर कोई भी आता है गेट पर तो ये उसी टाइम आप लोग को अलर्ट करते हैं क्योंकि वन अप दी बेस्ट वोश डोग की केटेगरी में आते हैं तो फ्रेंस ये जो इंडियन स्पीट्स पपीज हैं ये 35 डेस के हो चुके हैं और उन्हें जो इनके प्राइस के डिवान के हैं जियां गाइस आप लोग इनके कोट को देखें चोकि बहुत ही शायनी है और पपीज बिल्कुल पंच फेस में हैं तो अगर आप लोगो बहुत ही अच्छी कोईटिक और ब्लैक लेब्राड़ चाहिए तो आप लोग इन पपीज के लिए ज़रूत पड़ेगी और नहीं आ अधरी फादर की फोटो वीडियो उन्हें आप लोगों को पर्स नहीं कर देंगे तो उन्हें चुन के प्राइस की डिबांड किया है वो मेल की के 12,500 रुपीस 12,000 रुपे इंफी मेल की के 8,500 रुपीस यानी 8,000 रुपे और इसमें भी बारगनिंग कर सकते हो और नेक्श बात करते हैं इनी के कजन के बारे में जो है गोल्डर इटीवर जिनमें आप लोगों को सेम चीजे देखने को मिलेंगे इनकी क्वालिटी और एबिलिटीज क्योंकि दोनों ही वर्ड की सबसे फेमस और सबसे पर्फेक्ट फेमिली डोग पीड है चाहे आप लोग लेड़ को पर्चेस को या फिर गोल्डर इटीवर को इनमें जो फ़र्क होता है वो था बस इनके फ़र्का और आज कल तो इनका प्राइस भी अल्मोस सेम ही होता है चूंकि भाई पहले गोल्डर इटीवर काफी एक्सपेंसिव होते थे तो आप लोग इन पपीज को देखे ये जो के साथ रखो या अपनी बड़ी सी फैमली में वैसे गाइस गोल्डर इटीवर में आप लोग को फिमेल पपीज नहीं मिल पाएंगे बिकुश ये सिर्फ मेली पपीज है जिनकी एस 38 डेस की हो चुकी है और उन्हें चुन के प्राइस की डिमांड के है वह के जश्ट 11, यानी 11,000 रुपे और दोस्तों ये जो प्राइस ये भी फिक्स नहीं है तो गईस नेक्स बात करते हैं चर्मेंड शेफ़र के बारे में जो कि एक मीडियम कोट का मेल पपी है और ये भी आप लोग को उतने गम प्राइस में मिल जाएगा जितने के आप लोग को दूसरी बाकि ये सभी डोग स्पीड आप लोग को एक ही प्लेस से मिल जाएंगी और ओनर की जो लोकेशन है वो है दिल्ली एंसिया से एंड आप लोग को पूरे आल ओर इंडिया में डिलिवरी भी मिल जाएगी लेकिन एक्स्टा चार्च पर बट मैं प्रेफर करूंगा कि पसना है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरू करें तो मिल दाओ नेक्ट वीडियो में सो टेक केर एंड बाबाई